तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और इस वीडियो में मैं आप लोगों के सेकेंड सिटिंग का जो उर्दू का एग्ज़ाम हुआ है आज, उसका Answer Key कराने जा रही हूँ, क्योंकि फर्स्ट सिटिंग का तो मैं ऑलरेडी Answer Key अपलोड कर चुकी हूँ, ताकि जिन भी स्टूडेंट का एग्जाम फर्स्ट सिटिंग में हुआ है वो मिला सके वो कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही करके आए हैं। और इस, इस वीडियो में मैं आप लोगों का सेकेंड सिटिंग का Answer Key कराने जा रही हूँ, ताकि जिन भी स्टूडेंट का एग्जाम सेकेंड सिटिंग में पड़ा है वो मिला सके कि उनका कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हुआ है। ठीक है, थोड़ी वीडियो अपलोड होने में देर हो गई, बट कोई दिक्कत नहीं है, देर आए लेकिन दुरुस्त होनी चाहिए। मेरी वीडियो भले ही यूट्यूब पर थोड़ी देर में अपलोड होती है, लेकिन उसका कंटेंट जो होता है ना सबसे ग्रेट होता है। ठीक है, तो चलिए, ये जो क्वेश्चन पेपर है उर्दू का, ये सेट एच है। आप लोगों का दूसरा भी हो सकता है, set A B C D दूसरा भी सेट हो सकता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। हर सेट में जो है ना क्वेश्चन एक ही रहता है, बस नंबरिंग चेंज रहता है। जो, जो सेट एच में एक नंबर पर क्वेश्चन पूछेगा, वही क्वेश्चन दूसरे सेट में, मान लीजिए ए बी सी डी में वही क्वेश्चन चार नंबर पर, पाँच नंबर पर या दस नंबर पर, मतलब नंबरिंग चेंज करके पूछता है, बाकी क्वेश्चन एक ही रहता है। तो मैं हर एक एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग को बताते जाऊँगी और आप लोग हर एक एक क्वेश्चन का आंसर मिलाते चलिएगा मेरे आंसर से, और आप लोग हमें लास्ट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग का पचास में कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हुआ है। ठीक है, तो चलिए फटाफट वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखिए, सबसे पहला सवाल है कि जगन्नाथ आज़ाद तकसीम मुल्क के बाद दिल्ली कब आए थे। ठीक है, जगन्नाथ आज़ाद जो है तकसीम मुल्क यानी कि मुल्क की तकसीम होने के बंटवारे के बाद जो है दिल्ली कब आए थे, तो वो आए थे उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। Option number B is your right answer. देखिए, दूसरा सवाल है कि परवेज़ शाहदी की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हम नौजवान हैं। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए। तीसरा सवाल देखिए, तसलीस हयात किसका शेरी मजमुआ है? तो तसलीस हयात जो है ये परवेज़ शाहदी का शेरी मजमुआ है, यानी कि शेर व शायरी का किताब है। यहाँ पर थोड़ा धुंधला आ गया है, बट कोई दिक्कत नहीं है, मैं आप लोगों को पढ़कर बता देती हूँ। देखिए, चार नंबर सवाल है कि नज़्म बहुत आसान थी पहले के शायर कौन है, यानी कि जो ये कविता है नज़्म बहुत आसान थी पहले, इसके लिखने वाले कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Nida Fazli. Nida Fazli ने नज़्म बहुत आसान थी पहले इस कविता को लिखा है। चलिए आगे बढ़िए। देखिए, पाँच नंबर सवाल है कि निदा फाजली कहाँ पैदा हुए? तो निदा फाजली की पैदाइश हुई थी ग्वालियर में। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। ये भी क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई थी और देखिए पूछ भी दिया गया है, लगभग क्वेश्चन मतलब पूछ दिया गया है जितना भी मैं आप लोग को भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई थी। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि नज़्म बिजली का खम्बा किस तरह की नज़्म है? तो ये जो नज़्म बिजली का खम्बा है ये एक जो है आज़ाद नज़्म है, और ये भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कराई थी और बताई थी कि ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, और देखिए यहाँ पर पूछ भी दिया गया है, वीवीआई कर कर मैं आप लोगों को बताई थी और देखिए ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। तो नज़्म बिजली का खम्बा जो है वो एक आज़ाद नज़्म है। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। देखिए सात नंबर सवाल है कि सैयद मोहम्मद जाफरी का ताल्लुक़ किस मुल्क से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पाकिस्तान से। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर एट है कि दर्ज ज़ैल शुअरा में मज़ाह के शायर कौन है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Syed Mohammad Jafri. चलिए फटाफट आगे बढ़िए, मैं आप लोगों को फटाफट आंसर बताते जा रही हूँ ताकि आप लोग फटाफट मिला लें और आप लोग को जल्दी ही मालूम चल जाए कि आप लोग का पचास में कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हुआ है। अब देखिए अगला सवाल है कि लफ्ज़ मरसिया किस ज़ुबान से माखूज़ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अरबी। अरबी ज़ुबान से जो है लफ्ज़ मरसिया माखूज़ है। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर दस है कि मिर्ज़ा नौशा किसे कहा जाता है? तो मिर्ज़ा नौशा जो है वो मिर्ज़ा गालिब को कहा जाता है। Option number A is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए। गज़ल अरबी के किस सिन्फ शायरी से माखूज़ है? देखिए ये भी क्वेश्चन मैं आप लोग को वीवीआई कर कर बताई थी, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के जो हंड्रेड मार्क्स के उर्दू का एग्ज़ाम हुआ था उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था और मैं आप लोगों को उस वक्त भी बताई थी कि ये क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के एग्ज़ाम में पूछा गया है, आप लोग भी ध्यान में रखिएगा। और देखिए ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है आप लोग के एग्ज़ाम में कि गज़ल अरबी के किस सिन्फ से, किस सिन्फ शायरी से माखूज़ है, तो वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए कसीदा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि उर्दू शायरी में मुबारक के उस्ताद कौन थे? तो उर्दू शायरी में जो है मुबारक के उस्ताद थे Daagh Dehlavi. Option number B is your right answer. Question number thirteen देखिए, अहमद फ़िराज़ कहाँ पैदा हुए? तो अहमद फ़िराज़ जो है वो पेशावर में पैदा हुए थे। ये भी क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई थी, लगभग क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिल रहा होगा जितना भी मैं आप लोग को अभी भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई थी। ठीक है, उसमें जितना भी मैं आप लोग को अभी भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई थी सारा का सारा आप लोग के एग्जाम में पूछा है। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि वफ़ात से चंद माह कबल कौन दरभंगा के एक मुशायरे में शामिल हुए थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Ahmad Firaz. चलिए फटाफट आगे बढ़िए। परवीन शाकिर किस तहरीक से वाबस्ता थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तरक्की पसंद तहरीक। Option number A is your right answer. Next question, question number sixteen है कि इरफान सिद्दीकी का असल नाम क्या है? तो इरफान सिद्दीकी का असल नाम था Irfan Ahmad Siddiqui. Option number A A is your right answer. चलिए आगे बढ़िए। दोहे के हर मिसरे में क्या होता है? तो दोहे के हर मिसरे में जो है ना वो वक्फा होता है। Option number B is your right answer. आगे बढ़िए, सच्चाइया ज़फ़र गोरखपुरी का कैसा मजमुआ है? तो सच्चाइया जो है वो बच्चों से मुतालिक ये किताब है जो कि ज़फ़र गोरखपुरी ने लिखा है। तो ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोग का सही जवाब। आगे बढ़िए, सलाम मछली शहरी ने कितने साल की उम्र में शायरी शुरू की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चौदह साल की उम्र में जो है सलाम मछली शहरी वो शेर व शायरी लिखना शुरू कर दिए थे। ठीक है, तो मैं फटाफट आप लोग को आंसर बताते जा रही हूँ, आप लोग बीच में लाइक शेयर वगैरह करना मत भूलिएगा, लाइक शेयर वगैरह कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि शायर, एक मिनट, ये क्वेश्चन कुछ ज़्यादा ही धुंधला गया है। शायर ने शामिल निसाब गीत में किस नदी का जिक्र किया है? देखिए यहाँ पर थोड़ा धुंधला आ गया, इसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। शायर ने शामिल निसाब गीत में किस नदी का जिक्र किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जमुना नदी। Option number A is your right answer. ठीक है, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि शामिल निसाब मरसिया गालिब ने किसकी मौत पर लिखा है? तो आरिफ के मौत पर लिखे थे मिर्ज़ा गालिब। तो ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए, और एक मिनट यहाँ पर धुंधला आ गया है। सरापा, रजज़ और जंग किस सिन्फ के अज्जा है? थोड़ा धुंधला आ गया है बट कोई दिक्कत नहीं है, मैं आप लोगों को यहाँ पर पढ़कर बता दे रही हूँ कि सरापा, रजज़ और जंग किस सिन्फ के अज्जा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मरसिया। ठीक है, ये जो सरापा है, रजज़ है, ये मरसिया में देखने को मिलता है। तो option number B is your right answer. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की जहर इश्क का ताल्लुक किस सिन्फ शायरी से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मसनवी। जहर इश्क जो है वो एक मसनवी है। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि उर्दू की पहली मसनवी, एक मिनट, उर्दू की पहली मसनवी का क्या नाम है? तो उर्दू की पहली मसनवी का नाम है कदम राव पदम पदम राव। ये भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को कराई थी, वीवीआई कर कर बताई थी, और मैं आप लोगों को बताई थी कि यूनिक नेम है, जल्दी याद हो जाएगा, कदम राव पदम राव। देखिए ये भी क्वेश्चन आप लोगों का पूछ दिया गया है, तो इसीलिए मैं आप लोगों को बोल रही थी कि मेरा जो वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जितना भी मैं आप लोगों को कराई हूँ वो एग्जाम से पहले देख कर जाइएगा, और जो स्टूडेंट देख कर गए हैं उनका तो मतलब बल्ले बल्ले हैं, वो मतलब हंड्रेड परसेंट सही टिक करके आए होंगे ऑब्जेक्टिव। चलिए अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है कि मसनवी किस ज़ुबान की तोस्त से उर्दू में शामिल हुई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फ़ारसी से। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। शौक लखनवी कहाँ पैदा हुए? तो शौक लखनवी जो है वो पैदा हुए थे लखनऊ में। Option number C is your right answer. ये भी क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई थी और रिलेट बताई थी कि लखनऊ में पैदा हुए थे, इसीलिए शौक लखनवी का नाम लखनवी रख दिया गया, शौक लखनवी। ठीक है, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है कि नसीम के मशहूर मसनवी का नाम क्या है? तो उनके मशहूर मसनवी का नाम था गुलजार नसीम। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है कि बकावली का महबूब कौन था? तो बकावली का महबूब था Tajul Mulk. Option number A is your right answer. ठीक है, अब देखिए अगला सवाल है कि मसफ़ी के वालिद कहाँ के रहने वाले थे? तो मसफ़ी के वालिद जो थे वो अकबरपुर के रहने वाले थे। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, यानी कि तीस की मसनवी जज्बे इश्क के शायर कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गुलाम हमदानी मसफ़ी। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। अगला सवाल है कि तमाज़त के सही मानी क्या है? तो तमाज़त का सही मानी होता है ऑप्शन नंबर डी ज़मीनी। ठीक है, मैं आप लोग को फटाफट आंसर बताते चल रही हूँ ताकि ज़्यादा वक्त आप लोगों का न लगे। चलिए आगे बढ़िए। किस फसल के खेतों से मीथेन गैस ज़्यादा निकलती है? तो वो है धान। धान के खेतों से जो है वो मीथेन गैस सबसे ज़्यादा निकलता है, ये आप लोगों को मैं बताई भी थी और देखिए क्वेश्चन पूछ भी दिया है। ये भी क्वेश्चन मैं आप लोग को वीवीआई करके बताई थी और देखिए ये भी पूछ दिया गया है कि सर सैयद की पैदाइश कब हुई थी, तो सर सैयद की पैदाइश हुई थी 1817 ईस्वी को। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 34 है कि अदब की पहचान किस नौईद का मजमून है? तो अदब की पहचान जो है वो तनकीदी मजमून है। Option number D is your right answer. ये भी क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई थी। देखिए आप लोग मैं, मैं जितना भी, भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई थी ना उसमें से लगभग क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिल रहा है। देखिए अगला सवाल है कि भीमराव कितने साल के थे कि उनके वालिदा का इंतकाल हो गया? तो जब भीमराव जो है वो छः साल के थे तो उनकी वालिदा यानी कि उनकी माँ का इंतकाल हो गया था। चलिए ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है। देखिए यहाँ पर भी धुंधला आ गया है लेकिन फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, मैं आप लोग को पढ़कर बता दे रही हूँ। लुत्फुर रहमान किस अहदे से सबकदोश हुए? लुत्फुर रहमान जो है वो किस ओहदे से यानी कि किस पोस्ट से रिटायरमेंट हो गए हो गया उनका? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सदर शीबा उर्दू। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि आगा हशर से मुताल्लिक़, एक मिनट यहाँ पर थोड़ा धुंधला है, तज़ादारा का बुनियादी सबब क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उर्दू तनकीद की रवायती कज़बीनी। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है कि आर्यभट्ट का ताल्लुक किस ओहदे से था? किस ओहदे से था? ठीक है, आर्यभट्ट का ताल्लुक जो है किस ओहदे नहीं, यहाँ पर थोड़ा धुंधला आ गया, किस अहद से था? ठीक है, तो वो था गुप्त अहद। Option number A is your right answer. गुप्त अहद को सुनहरा दौर भी कहा जाता है, गुप्त दौर को जो है ना सुनहरा दौर भी कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन में आप लोगों को वीवी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कराई थी और देखिए ये पूछ भी दिया है। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल है कि किसी सितारा या सैयारा पर वह पर वह पर्दा पड़ना, पर्दा पड़ जाने को क्या कहते हैं? किसी सैयारा या फिर सितारा पर पर्दा पड़ने को क्या कहते हैं? तो ग्रहण ग्रहण कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोग का सही जवाब। ये भी मैं आप लोग को पढ़ाई थी तो बताई ही थी। चलिए अगला सवाल देखिए। अगला सवाल है कि सूरज ग्रहण कैसा वाक़या है? तो ये ज्योग्राफिया वाक़या, ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन कि किस दबिस्तान का ताल्लुक बिहार से है? तो वो है दबिस्तान अजीमाबाद। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। शारद, एक मिनट, शारदा गोपीनाथ की कौन थी? शारदा जो थी वो गोपीनाथ की कौन थी? तो वो थी मुलाजिम। Option number B, option number A is your right answer. चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है कि वात्रक के किनारे का उर्दू तर्जुमा किसने किया है? तो ये वात्रक का किनारा नाम का अफसाना है, इसको उर्दू में ट्रांसलेट किए थे मजहरुल हक अलवी ने। और ये चैप्टर आप लोगों को मैं आप लोगों को पढ़ाई थी बहुत अच्छे तरीके से, मालूम भी होगा। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है कि कन्नड़ ज़ुबान किस रियासत में बोली जाती है? यानी कि कन्नड़ भाषा जो है वो कहाँ पर बोली जाती है? तो वो कर्नाटक में बोली जाती है। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, अफसाना अर्जुन का उर्दू तर्जुमा किसने किया था? तो अफसाना उर्दू का, अफसाना अर्जुन का जो है उस, उसको उर्दू में तर्जुमा यानी कि उर्दू में ट्रांसलेट किए थे शफ़ी किदवाई ने, शाफ़ी किदवाई ने। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, अगला सवाल है कि तरादोई खाली संदूक कहाँ से लाई थी? तो वो कब्रिस्तान से लाई थी। तरादोई जो है वो खाली संदूक कब्रिस्तान से लेकर आई थी। अगला सवाल देखिए, अफसाना अंग्रेजी बाबू में किस रेलवे स्टेशन का जिक्र है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 48 है कि नज़्म दिए का ताल्लुक़ किस ज़ुबान से है? ये जो कविता है जिसका नाम है दिए, इसका ताल्लुक़ किस ज़ुबान से है, किस ज़ुबान में लिखा गया है? तो मराठी ज़ुबान में लिखा गया। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 49 देखिए, सीताकांत महापात्रा का ताल्लुक़ किस ज़ुबान से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उड़िया। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब, 49 का ए। आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ कि शशेंद्र शर्मा किस ज़ुबान के शायर थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Telugu, Telugu ज़ुबान के शायर थे, तेलुगु भाषा के। आगे बढ़िए, हर्फ निदा की मिसाल है। हर्फ निदा की मिसाल क्या हो जाएगी? ऑप्शन नंबर सी मगर। ठीक है, ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। अब देखिए अगले सवाल की तरफ बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 52 है कि इसमें आला की मिसाल है। इसमें आला की मिसाल कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आरी। इसमें आला किस उसे कहते हैं जिससे किसी औजार या हथियार का मालूम चले। तो देखिए सुराए से कुछ औजार या हथियार का तो मालूम नहीं चल रहा है, लड़का से कोई औजार या हथियार का मतलब हमें भेद नहीं हो पा रहा है, नाला से भी औजार या हथियार का मालूम नहीं चल रहा है, आरी लग रहा है कि हाँ आरी क्या है, औजार या फिर हथियार है। तो इसमें आला क्या हो गया, आरी। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए, लड़खड़ाहट क्या है? तो लड़खड़ाहट जो है वो है हासिल मसदर। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, काशिफ ने ख़त लिखा, इसमें काशिफ क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फ़ाइल। ठीक है, आगे बढ़िए, अहमद आया होगा में आया होगा कौन सा फेल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा माजी शकिया। इसमें शक दिख रहा है, शक आपको लोगों को दिख रहा है कि आया होगा। ठीक है, अब वो आया है कि नहीं आया है आप लोगों को नहीं मालूम है, शक मालूम चल रहा है, इसीलिए माजी शकिया हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए फटाफट आगे बढ़िए, ये कितना नंबर क्वेश्चन था, 55। अब ये है 56 कि तखल्लुस की मिसाल है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए गालिब। गालिब जो है वो एक तखल्लुस है। अगला सवाल देखिए, तारीफ़ की ज़िद क्या है? तारीफ़ का उल्टा क्या होगा? तो वो होगा तौहीन, ये तो आप लोग जानते ही हैं। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोग का सही जवाब। अगला सवाल है कि शर्म का मुतरादिफ लफ्ज़ क्या है, यानी कि शर्म का पर्यायवाची शब्द, तो इसका हो जाएगा हया। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोग का सही जवाब। आगे बढ़िए, कान में तेल डालकर बैठना का क्या मतलब है? तो कान में तेल डालकर बैठना का मतलब होता है बेपरवाह होना, किसी से कोई मतलब नहीं रखना, कान में तेल डालकर बैठना, बेपरवाह हो जाना। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोग का सही जवाब। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 60 यानी कि 60 है कि जिस्म की जमा क्या होगी? जिस्म का जमा यानी कि प्लूरल होता है अजसाम। ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है कि नज़ीर अहमद की पैदाइश कब हुई थी? तो इनकी पैदाइश हुई थी अट्ठारह सौ छत्तीस ईस्वी को। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू है कि हमीदा फहमीदा की कौन थी? तो हमीदा जो है वो फहमीदा की बेटी थी। चलिए फटाफट आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ कि उर्दू में ख़ुतूत का सिलसिला किसने शुरू किया था? तो वो शुरू किए थे मिर्ज़ा गालिब ने। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ कि गालिब की पैदाइश कहाँ हुई? तो गालिब की पैदाइश हुई थी आगरा में। ये आप लोगों को मैं कराई थी, मतलब जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया है वो सारा का सारा मैं आप लोगों को एग्जाम से पहले कराई थी। तो चलिए अगला देखिए कि शहबाज किस अखबार में मदीर थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दारुल सल्तनत। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। मेहदी अफादी के जहन पर किस अदबी तहरीक का असर था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रुमानी तहरीक। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है कि बेदी का पूरा नाम क्या था? देखिए ये तो बहुत आसान है, एग्जाम से पहले आप लोग को कराई थी भी, भी ऑब्जेक्टिव में। बेदी का पूरा नाम था राजेंद्र सिंह बेदी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B Rajendra Singh. चलिए आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ कि नाविल एक चादर मैली सी के मुसन्निफ़ कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Rajendra Singh Bedi. आगे बढ़िए, अगला सवाल है कि शामिल शामिल निसाब नज़्म मनाजिर फितरत चकबस्त की कैसी शायरी की बेहतरीन मिसाल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फितरी शायरी। ठीक है, आगे बढ़िए कि ईसा ईसा खेल कहाँ वाक़ है? तो ईसा खेल जो है वो वाक़ यानी कि स्थापित है कहाँ पर? वो स्थापित है पाकिस्तान में। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। अब देखिए अगला सवाल है कि जुमला किससे बनता है? तो आप लोग जानते ही हैं जुमला यानी कि सेंटेंस किससे बनता है। जुमला जो है सेंटेंस वो लफ्ज़ों से मिलकर बना होता है, वर्ड्स से। ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोगों का सही जवाब। जबकि लफ्ज़ जो होता है ना वो हर्फ से मिलकर बना होता है, अक्षर से मिलकर शब्द बनता है, यानी कि हर्फ से मिलकर लफ्ज़ बनता है और लफ्ज़ से मिलकर जुमला बनता है, यानी कि शब्द से मिलकर सेंटेंस बनता है। ठीक है, तो इस तरह आप लोगों को यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, सेवेंटी वन का ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोगों का सही जवाब, लफ्ज़ों से। आगे बढ़िए, अगला सवाल है कि वाव मजहूल की मिसाल क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ख्वाब। ठीक, चलिए आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री है कि रकम रकम की जमा क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रकूम। फटाफट आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है कि काशिफ आया वह खाना खाया, इसमें वह क्या है? तो इसमें वह जो है वो ज़मीर है। ऑप्शन नंबर सी हो गया। प्रोनाउन जो नाम के बदले में यूज़ होता है उसी को ना बोलते हैं प्रोनाउन यानी कि ज़मीर। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव है कि माजी नातमाम की मिसाल कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वह जाता था। आगे बढ़िए, अगला सवाल है कि दर्ज ज़ैल में मुज़क्कर कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए हाथी।
ठीक है, आगे बढ़िए, एराब किसे कहते हैं? तो ज़बर ज़ेर पेश को ही एराब कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, आँच आना का मानी बताइए, तो इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नुकसान पहुंचाना। ठीक है, आगे बढ़िए, पटना क्या है? पटना जो है वो इस्म मारफा है, ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। मेरे लिए एक गिलास पानी लाओ, यह जुमला की कौन सी किस्म है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अमरिया। अमरिया उसे कहते हैं जिसमें आप लोगों को हुक्म दिया जाए, ऑर्डर दिया जाए कि ये काम करो, वो काम करो, मेरे लिए एक गिलास पानी लाओ। ठीक है, तो ये ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 81 है कि आपके निसाब में शामिल हमद हमद खुदाए अज़ोज़ल के शायर कौन है? ये तो बहुत ही फर्स्ट ही चैप्टर है आप लोग के उर्दू के बुक का, हमद खुदाए अज़ोज़ल, और इसके लिखने वाले यानी कि इस, इसके शायर जो हैं वो हैं शबनम कमाली। ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 82 है कि शबनम बेनवा का क्या मतलब है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शबनम की खामोशी। ठीक है, आगे बढ़िए, रुकैया भाभी को कॉलेज से माहाना कितनी तनख्वाह मिलती थी? तो उनको जो है मिलता था चार सौ रुपये। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 84 कि भाईजान को बार बार जेल क्यों जाना पड़ता था? तो भाईजान को जेल इसलिए जाना पड़ता था क्योंकि वो सियासी आदमी थे और सियासत की वजह से उन्हें जेल जाना पड़ता था। तो ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। देखिए क्वेश्चन नंबर 85 है कि जब रुकैया भाभी याद आती हैं तो मेरा डैश खुद ब खुद जज्बा एहतराम से झुक जाता है। तो सर, ऑप्शन नंबर डी जो है वो हो जाएगा आप लोगों का सही जवाब। मेरा सर जो है वो खुद ब खुद जज्बा व एहतराम से झुक जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, सुहैल अज़ीम आबादी की इब्तदाई तालीम कहाँ हुई? तो उनकी इब्तदाई तालीम हुई थी नानीहाल में। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे? तो वो था Patna university. Option number B हो गया आप लोगों का सही जवाब। ठीक है, 87 का बी। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 88 है कि कमर जहां के अफसानवी मजमुआ का नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चारागर। ये भी क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई थी और देखिए पूछा जा चुका है। देखिए यहाँ पर पूछ भी दिया है, मतलब ये बहुत ही ताजुब की बात है कि जो जो क्वेश्चन मैं आप लोग को एग्जाम से पहले कराई थी वो सारा क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिला है एग्जाम में। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ। अब देखिए अगला सवाल है, यहाँ पर थोड़ा धुंधला आ गया है बट कोई दिक्कत नहीं है, मैं पढ़कर बता रही हूँ। सवाल है कि मादा परस्ती से आप क्या समझते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों, ये और ये दोनों। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 90 यानी कि 90 है कि निगार अजीम का असल नाम क्या है, रियल नेम। ये भी मैं आप लोगों को क्वेश्चन कराई थी वीवीआई ऑब्जेक्टिव में और देखिए पूछ भी दिया है।
निगार अज़ीम का असल नाम था मलिका महर निगार, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 91 है कि किस फेल में हाल और मुस्तकबिल दोनों पाए जाते हैं। ये उर्दू ग्रामर का टॉपिक है और ये मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट समझते हुए ये आप लोगों को उर्दू ग्रामर में बताई थी कि ये बहुत ज़्यादा वी वी आई है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है और देखिए पूछ भी दिया है क्वेश्चन कि किस फेल में हाल और मुस्तकबिल दोनों पाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, फेल मुज़ारी में, ठीक है। आगे बढ़िए कि महमुल लफ्ज़ है जिसका मानी नहीं हो, जिसका कोई भी मानी, कोई भी मतलब नहीं हो, उसे लफ्ज़ महमुल कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 93 है कि लड़के मेहनत से कामयाब होते हैं, इस जुमले में हर्फ कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, sorry option number D, ठीक है, से, क्योंकि जो हर्फ होता है ना वो जोड़ने का काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पर लड़के लड़के मेहनत से कामयाब हो, होते हैं, तो अगर ये से नहीं रहता तो इस सेंटेंस का मानी पूरा नहीं होता। लड़के मेहनत कामयाब होते हैं, अच्छा नहीं लगता ना, ये से लग गया है तो इसका मानी पूरा गया, पूरा हो गया इस सेंटेंस का कि लड़के जो है वो मेहनत से कामयाब होते हैं। तो यहाँ पर से जो है आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी सही जवाब हो गया, ठीक है, तिरानवे का ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 94 है कि माजी के जिस फेल में काम का जारी रहना, माजी के जिस फेल में किसी काम का जारी रहना पाया जाता हो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं हम लोग माजी ना तमाम। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए कि ग़ुलाम का मुअन्नस है, तो ग़ुलाम का मुअन्नस क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी लौंडी, ठीक है, मतलब स्त्रीलिंग। चलिए आगे बढ़िए, इसमें जमा की मिसाल है वो है खुतूत। ख़त तो आप लोग जानते ही है लेटर, लेकिन ख़त का जमा यानी कि प्लूरल क्या होगा? खुतूत। तो ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 97 है कि फूल ना समाना का मतलब है, फूले ना समाना का, फूले ना समाना का मतलब होता है बहुत खुश होना, ठीक है। आप लोग सुने भी होंगे कि मैं इतना खुश हूँ कि फूले नहीं समा रही हूँ, ठीक है, तो फूले नहीं समाना का यानी बहुत ही खुश हो जाना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 98 है कि जुमले में था किसकी अलामत है? तो था जो है वो माजी बईद की अलामत है, माजी बईद की निशानी है। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 99 है कि इल्म नहव में किसकी बहस होती है? तो वो बहस होती है जुमलों की। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, अब देखिए ये आप लोगों का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, सौ नंबर सवाल है कि मोहम्मद इकराम ने ख़त लिखा, इसमें लिखा क्या है? तो लिखा जो है वो एक फेल है। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। तो अब आप लोग हमें कमेंट कर कर बताएंगे कि आप लोग का 50 ऑब्जेक्टिव में से कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हुआ है। जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों का 50 में सही हुआ है उतना हमें ईमानदारी के साथ कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। और उसके बाद से इस वीडियो को सबसे ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट के पास पहुंचे और वो भी अपना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर मिला सके कि उनका 50 में कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हुआ है। और उसके बाद से वीडियोज़ को लाइक शेयर वगैरह कर देंगे। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।